अम्रुता जी नमस्कार नमस्कार मोधी जी आप तो बहुत अभारी हूँ आप मुझे चांस दिये हैं लोकों की सिवा करने के लिए हम 100% कोशिश करेंगे अभी तो हम निकले हैं तो एक BJP को उनका पिता का दिहान्त हो गया हम इधर ही आए हुए हैं तो अभी वाकर जाके हम प्रचार में ही निकलेंगे अमुरता जी आप महराजा कृष्णराय चंद्ची की विरासत को आगे ले जा रही हैं एक बात आपको हम शेर करना चाहेंगे हम क्या कह सकते हैं जी जी जुरूर मुझे अच्छा लगेगा यह जो महराजा कृष्णरा का हम सामिली है तो उसका भी यह लोग जिरूद कर रहे हैं क्या बोल रहे हैं कि वो बिटिश के साथ दिया था फिर वो मने हम लोगों को गद्दार समझते हैं क्यों क्या वो नहीं बोल रहे हैं इतना जमीन दान किया इतना सब लोगों के लिए क वो सब नहीं बोल रहे हैं, लेकिन क्या बोल रहे हैं, तो हम बोला कि क्यों किया यह सा, महारा राजा क्रिश्नो चंड्रा अगर नहीं करते हैं, तो हमारा सनातन धर्मन तो पुरा खतम हो जाता, है की नहीं? तो वो बात है क्योंकि तपता वो जो नवाब थे सिराजुद दौला तो वो तो बहुत अत्याचारी भ्रष्टचारी थे तो उसी लिए उन्होंने तो अकेला नहीं किया बहुत सारे राजाओं के मिलन हुआ उसके बाद सभी ने किया जगज सेद भी थे और राजाओं थे त काम सफल हुआ तो अगर नहीं होता आज हम हिंदू नहीं रह पाते हमारा भाशा दूसरा होता हमारा बेश भुशा एकदम अलाग होता और सभी अलग हो जाते हम तो दूसरों के अधिन रहते ना यहीं बात है अमृता जी बचपन में हमारी हाँ हमलोगों को जो पढ़ाया जाता था उसमें करश्नचंद राई की समाज सुधार का काम बंगाल के विकास का काम बंगाल के विकास के मोडेल यह सब सुनने को मिलता था बचपन में अब देखिए ये बोटमेंग की राजरीती करने वाले लोग है तो बहुती अनाप सनाप आरोप लगाएंगे और 300 साल पहले की घटना निकालेंगे और बदराम करने का प्रयास करेंगे ये खुद अपने जो बरतमान पाप है उसको छुपाने के लिए वह ऐसी चीजें ढूनते रहते हैं लेकिन जब भगवान राम की बात आती है भगवान राम की बात आती है तो वह कहते हैं के सबूत कहां है इतनी पुरानी बात क्यों निकालते हो लेकिन जब प्रश्ण जंद राय की बात आती है तो तुरन दिकालते हैं तो इस प्रकार से उनके दोगलापन होता है और आपको इसका बिल्कुल मन में प्रेसर नहीं लेना चाहिए आपने तो बंगाल का उजवल भविश्य और आपका स्वयम का जीवन भी लोगों के लिए रहा है और आपके सामने बं लोगों का सेवय के लिए है और प्रॉप्शन हटाने के लिए है और बंचित लोगों के उपकार में आने के लिए है आपने देखा होगा इन दिनों लड़ाई दो खेमों में बढ़ गई है एक हमारा खेमा है जो इस देश से ब्रस्टाचार को मिटाने के लिए कदम उठा रहा है और दूसरा हमारे सामने वाला खेमा है वो ब्रस्टाचारियों को बचाने के लिए इकट्थे होना एक दूसरे को बचाने के लिए लड़ाई लड़ना आवरोप करना और जिनों ने पहले खुद ने आवरोप किये थे वो भी उनको बचाने में लग गए हैं याने उनके लिए देश उनकी प्रात्विक्ता नहीं है सत्ता ही उनकी प्रात्विक्ता है और इसलिए चुनाओं में हमने प्रस्टाचार मुक्त भारत बनाने के लिए ही लड़ना है क्योंकि हमारे देश के युवाओं का भविशूजवल बने इसलिए प्रस्टाचार से मुक्त देश होना ही चाहिए आपको देख करी हम आये हैं जी अमृता जी मैं बहुत आपका अभारी हूं क्योंकि हमारी टोली को आपने जब यह बताया तो मुझे जरूर लगा कि मुझे आपसे बात करनी चाहिए अमृता जी बंगाल के अन्य इलाकों के तरह क्रश्णा नगर मैं भी बीजेपी को बहुत उमद के नजर से देखा जाता है अब आप वहां लोगों से मिल रही हैं आपको भी लोगों का उत्सा उमद फिल होता होगा बहुत जनों म ने बोला हमको कि हमको बोला था कि घर देंगे नहीं दिया तो क्या मुले इसको अमृता जी मैं आपको एक बात बताता हूं हां जी मैं लीकल एडवाइज ले रहा हूं हां हां प्लीज बोले हमने बंगाल में ये इडी वालों ने करीम तीन हजार करोड रुपिया इनका किसा दिया वह सभी लोग जनते हैं वह एकदम सेड़ाप हो गया एकदम हाल छोड़ दिया हम जो देख रहे हैं के ऊपर बहुत लोग नाराज है क्योंकि यह सब बहुत अच्छार हो रहा है तो मैं जो लीगल एडवाइज रह रहा हूं तो मेरी इच्छा यह है अगर मुझ जो तीन हजार करोड रुपिया है जो जो गरीब लोगों का पैसा है और जिसने इस प्रकार का पैसा रिष्वत में दिया है उन सबकों में वापिस पैसा करना चाहता हूं तो आप पब्लिक में जुरू बताइए कि मोधी जी से मेरी फोन पर बात हुई है और उन्होंने कहा है कि बंगाल के लोग विश्वास करें कि जो तीन हजार करोड रुपिया इजी ने एटेश किया हुआ है वो तीन हजार करोड रुपिया गरीबों का पैसा है बंगाल के और वो उनको वापिस देने के लिए कोई रास्ता में खोजूंगा यह जुरू बताइए आप लोगो की दोशाएं आपको बताते हैं क्या बताते हैं और वोटते यह मोडी की गारंटी को लेकर आपके लोग सब्सक्रणा है हां हम तो बोले हैं तो बोला मोदी जी की तरल हमारा भी गैरंटी है हम जलूर कोशिछ करेंगे आपका सेवा में आने का अमरता जी मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करकर के और मुझे भी स्वास है कि आप विजय हो करके आपके परिवार की जो बंगाल के सेवा करने की परंपरा रही है उस परंपरा को आप आगे बढ़ाएगी आपने चांस दिया है उस जीतने के बाद पहले सो दिन में क्रिश्णनगर में क्या करना है उसका पूरा काम निकाल के रखिए मैं पूरी तरह आपके साथ खड़ा रहूंगा और उसमें जो भी काम भारत करने होंगे वह तुरंत कराने का हम प्रयास करेंगे आपका आशिरवाद मुझे चाहिए बस बस जनता का आशिरवाद हम सब को चाहिए जनता का आशिरवाद ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है लेकिन आप मुझे गाइज करिए यह हमारा रिक्रेस्ट है नई बेलकुल हम संपर्क में रहेंगे और मेरी आपको बहुत सुब काम रह हैं बहुत बहुत धन्यवाद जी नमस्कार्ट